गैंगरे पेड़ता चात्रा के परिजनों से मारपीट, महिला थानेदार और पुलिस कर्मियों पर आरोप स्पी से शिकायत शिवपरी जिले में गैंगरे पेड़ता चात्रा के माबाप और चाचा के साथ मारपीट किये जाने का मामला सामने आया है गुरुवार को इसके शिकायत पुलिस अदिक्षा कारियाले में दर्ज कराई गई है गैंगरे पेड़ता चात्रा की माँ बाप और चाजा के साथ मारपीट किये जाने का ये पूरा मामला भौनती थाने का है आरोप है कि गैंगरेब का शिकार हुई चात्रा के परिजनों से एक महिला पुलिस अदिकारी और कुछ पुलिस कर्मियों ने कमरे में बंद कर पट्टों से मार पीट की है घटना की शिकायत पेडित परिवार ने स्पी ऑफिस में दर्च कराते हुए कारेवाही की मांग की है जानकारी के अनुसार भौनती थाना शेत्र से करीब दो महा पूर्व एक 16 साल की नाबालिक लड़की का तीन लोगों द्वारा अपरहड किया गया था जिसके बाद उसके साथ आपरहड करता भगवत उर्फ भोला पोत्र सिरनाम परिहार और पवन तिवारी ने गुजरात के हमदबाद में लगातार दो महा तक उसके साथ गैंग रेप किया तबियत खराब होने पर आरोपी लड़की को हमदबाद से भौनती छोड़कर भाग आरोप है कि पुलिस ने लड़की को मेडिकल नहीं कराने की सलहा दी थी जिसके बाद इसके शिकायत शिवपरी स्पी ऑफिस सहिते CWC में आवेदन दर्ज कराई थी जिस पर नावालिक शात्रा दो महा की प्रेगनेंट निकली आरोप है कि गैंगरे पेड़ता शात्रा के परिजनों द्वारा S.P. ऑफिस और CWC में शिकायत करने से नाराज एक महिला पुलिस अदिकारी ने चात्रा के मा, बाप और चाचा के साथ मार पीट की है पेड़ता के परिजनों ने इस मामले में S.P. आवेदन देकर महिला पुलिस अदिकारी और पुलिस कर्मियों के ख कि ना ओमेडिकल बूने दिया था उस समस्या में S.P. साब ने कह दिया था कि जा mastering से सब करवाएंगे के पुलिस अधाररा से भाले प्लिस अधाने युखBack कर then हमको बैठ पहले के आया का, बैठो, बैठे रहे हैं, हम बैठे रहे हो, फिर जिसके बाद में उन्होंने हमारी लखा पड़ाई करें के बाहरे हैं, मैं वारो सर्मेडाम आ गए, मैं मुबाल रख़ें तो जिम में, पर मुझे पर फून्द का और और बीडियो बना रहा है, मै आपना रहाऊ भीडियो कि भीटियो कि अमें बाहर को बड़ाने मार वह दो रहाओ जोसा घंटा वह में गंटा और रुखो यह गंटारी गिड़ाओ म७ाइ ये ऊखाना तो मैंने क cockroach मिला किस तो मैंने पर ओर किसको मारा था और मीरी मेडम को मारा है मेडम मैं ऐसा चाटा दिया पारखर मैडम में और एक राद मुंपोपी यह है यह झाल ऑख बीच यहार में यहा जिंजनी सी आज भी यह झाल जै है